Welcome to my channel Tanuj kitchen. Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? सर्दी का मौसम आ गया है तरह तरह की सब्जियां भाजियां मार्केट में अवेलेबल हैं। आजकल भरवा पराठे तरह तरह के बनते हैं, मूली का पराठा, गोभी का पराठा, आलू का पराठा। नॉर्थ इंडिया का ये फेवरेट ब्रेकफास्ट है। किसी भी तरह के स्टफ्ड पराठे और एक ग्लास मट्ठा के साथ ब्रेकफास्ट घर घर की पसंद है, छोटे बड़े सभी को पसंद आता है। आज हम बनाने जा रहे हैं मूली के पराठे एक नए तरीके से। इसको हमने मूली धोकर, डंठल निकाल कर उसके और छील कर उसको ग्रेट कर लिया है, इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। जब सभी मूली कद्दूकस हो जाएंगी, इनको हम कच्चा नहीं बनाएंगे, ना ही इसका पानी निकालेंगे दबाकर। कुछ लोग इसका पानी अलग कर देते हैं हाथ से दबाकर। जब इसका पानी ही निकल जाएगा तो मूली का टेस्ट नहीं आएगा और हमारे पराठे स्वादहीन बनेंगे। तो हम इस मूली के ही जूस में इसको हम पकाएंगे। इसके लिए हमने लिया है एक चम्मच जीरा, स्वाद के अनुसार नमक, दो चम्मच धनिया, चुटकी भर हींग, कटी हुई दो हरी मिर्ची, करी पत्ता, कटा हुआ हरा धनिया। एक कढ़ाई गरम करके उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा तब उसमें हम जीरा डालेंगे। जब जीरा हो जाएगा उसमें हरी मिर्च डालकर सौटे करेंगे, स्टर करेंगे, फ्लेम कम करेंगे। फ्लेम कम करके अच्छे से हिलाएंगे। अब करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता भी हो गया है। अब इसमें मूली जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ था उसको भी मिक्स कर देंगे। इस तरह से चलाते हुए फ्लेम स्लो करके पकने देंगे। अब इसमें हम मसाले डालेंगे, जो भी हमारे मसाले, धनिया पाउडर दो चम्मच, स्वाद के अनुसार नमक एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो बढ़ा सकते हैं इसको। धीमी गैस करके इसको पकने देंगे। सभी मसाले अच्छे से मिक्स करके इस तरह से छोड़ देंगे। अब ये मूली का कलर बदल गया है, यानी पककर तैयार हो गई है। इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। हरे धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है।
इस तरह से और पकाएँगे। देखिए अभी इसमें पानी है, पानी निकल रहा है। इस पानी को हमको जलाना है इसी कढ़ाई में धीमी गैस पर। थोड़ा और पकाएँगे। ये अब बनकर तैयार हो गया है। इसको पाँच या सात मिनट लगेंगे बनने में। मूली की स्टफिंग अब पराठे में भरने के लिए तैयार है। इसको ठंडा होने के लिए एक बोल में निकाल लेंगे। अब आटा लगाकर नमक वाला आटा बनाएँगे और दो लोइयाँ बनाएँगे, छोटी पूड़ी के आकार का बेलेंगे उसको। दो पूड़ी बनाकर इसके बीच में स्टफिंग करेंगे। ये एक तरीका है बनाने का, जिससे कि हमारे स्टफ़ पराठे फटते नहीं हैं और अच्छे से बेलते बनता है। ज़्यादा से ज़्यादा स्टफिंग भर सकते हैं इस तरह से बनाए हुए पराठे में। जब तक स्टफिंग अच्छी ना हो पराठे में तो पराठा खाने का मज़ा ही नहीं है। इस तरह से दो पूरियाँ बेल ली, इसके बीच में दो चम्मच मूली का मसाला जो हमने तैयार किया था रख दिया। उसको चारों तरफ फैलाएँगे इस तरह से। थोड़े से किनारे छोड़ेंगे कि हमने दूसरी पूरी रखकर उस पर प्रेस करना है। इस तरह से दूसरी पूरी जो बेल कर रखी थी उसको भी इस तरह से दबा देंगे। आप इसको हाथ से दबाते हुए सेंटर में भी प्रेस करेंगे थोड़ा, जो भी एयर है उसकी निकल जाएगी। अब इसको बेलन की सहायता से सूखा आटा डस्ट करके बेलेंगे। हल्के हाथ से बेलना है, चारों तरफ बराबर बेलन घुमाना है। एक तवा गरम करके उस पर डालेंगे, दूसरी साइड पलटेंगे पकने पर। अब घी या तेल जिसमें भी बनाना है आपने, घी में बने हुए पराठे बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, इसलिए मैं तो घी से ही बनाती हूँ। इस तरह से दोनों साइड हम घी लगा देंगे और कम फ्लेम पर बनाएंगे, जिससे हमारा पराठा क्रिस्पी बनेगा, खाने में बहुत टेस्टी होगा। जितना अच्छा क्रिस्पी बनेगा धीमी गैस पर, उतना ही पराठा अच्छा टेस्ट देगा। ये हमारा पराठा बनकर तैयार हो गया है। इस तरह से एक लकड़ी के हुड से दबाकर पराठे को कुरकुरा सेक लेंगे, क्रिस्पी हो जाएगा। अब ये पराठा तैयार है। अब एक दूसरी तरह का पराठा भी मैं बता देती हूँ। एक सिंगल लोई लेंगे बड़े साइज़ की, उसको पूरी के आकार का बेल कर उसमें बीच में स्टफिंग रखेंगे दो चम्मच।
फोल्ड करते जाएँगे, सेंटर में लॉक कर देंगे उसको। इस तरह से किनारे को हाथ से दबाकर पतला करेंगे, सूखा आटा डस्ट करेंगे। किनारे इस तरह से दबाना ज़रूरी है, अगर किनारे नहीं दबाएँगे तो आपकी स्टफिंग किनारे से निकलने का रहेगा और पराठा हमारा ख़राब हो जाएगा। धीरे हल्के हाथ से बेलते हुए हल्का हल्का बेलन चलाना है। पराठे को बड़ा कर लेंगे बेल कर। कितनी आसानी से बेल रहा है। इस तरह से बने हुए पराठे बहुत ही अच्छे से बेलते बनते हैं और स्वादिष्ट बनते हैं। ये हमारा दूसरा पराठा भी सिक कर तैयार हो गया है। इसको भी हम प्लेटिंग कर लेंगे, दबा कर सेक लेंगे, क्रिस्पी बना लेंगे। इस तरह से दबाने से पराठे और भी अच्छे बनते हैं। ये हमारा पराठा मूली का बनकर तैयार हो गया है। दो तरह से मैंने मूली के पराठे बनाने की विधि बताई। अब इनको बीच में से चार पीस करके प्लेटिंग करेंगे। किसी भी टमाटर प्याज की चटनी या दही के साथ गर्मा गर्म सर्व करेंगे। देखिए अंदर कितने अच्छे से स्टफिंग आई है। खूब सारी स्टफिंग है। मूली के पराठे देखिए कितनी अच्छी स्टफिंग आई है। दूसरी तरह का मूली का पराठा है। इस तरह के बने हुए पराठे बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। बनाइए, खाइए और खिलाइए। ऐसी ही नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए मेरी किचन तनुज किचन। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching. Tanuj kitchen को लाइक करना ना भूलिए। अगर आपको पसंद आ रही है मेरी रेसिपी तो शेयर करिए और कमेंट्स करिए। Thank you.